मतलब 48 लोगों की बली देने के बाद ये बिरिज है गाइस वेलकम बेक वर न्यू व्लोग और आज के व्लोग में जो जगे में आपको दिखाने वाला हो ना वो जगे शायद आपने देख लियो या उसके बारे में कभी ना कभी सुन लिया हो या ऐसा भी हो सकता है कि उसके बारे में ना तो आपने सुना हो और ना ही देखी हो बट बहुत ही कमाल गी और सबसे कमाल की महां की हिस्ट्री है कि उस जगे को बनाने में मतलब कितना बुरा हादसा हुआ था उस टाइम पर वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा और जेसे जेसे हम वीडियो में आगे बढ़ रहे हैं वैसे मैं इस जगे के बारे मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता हुआ चलता हूँ गैस आज का व्लोग स्पेशल है मेरे लिए ही नहीं आप सब लोगों के लिए भी समस्त मतलब सारे भारत वासियों के लिए जो भी भारत का नागरी है ना उन सब के लिए क्यों क्यों कि आज के व्लोग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारे भारत के विकास की अभी तक क सबसे अदबुद चीज जो भारत में केवल एक ही जगे पर है और यह अदबुद चीज आपको मतलब अंदर से लगे का कि हां यार मतलब हमारे देश में भी कुछ विकास हो रहा है हमारा देश भी कहीं जगे तरक्की कर रहा है वैसे तो भारत में बहुत सारा विकास हो चुक में नहीं होगी फ्यूचर में वाला हूं तो या वीडियो ओने वाली ए तो आप सब लोग конечно तो आपने बहुत सुनी होगी मूवी समें असली में देखलो यह हमारे है क्याम लास्ली में जहां पर बताया जाता है टाकॲ अकु तुम्बल के लिए पूरी चंबल है आपको यहां से नजलना जाया और आके जाकर दिखाँ गया यह पूरी वही चंबल जिनके किनारे और रहा करते थे फिल्मों में उस टाइम पे और राजस्तान का जंगल वाला इलाका बीढ़ वाला इलाका जो बोला जाता है वह भी गाओ तो वह चीज़े भी आपको दिखाएंगे चंबल के किनारे के पिलहाल यह चंबल का घाटी वाला इलाका है मतलब जो घाटिया हुआ करती थे ना चंबल के किनारे बड़ी-बड़ी सी खाईया घाटिया वह वाला इलाका है और यह कोटा के आसपास पूरा इधर दाकूओ की महबूबा से और अगर नहीं मिलाया तो आज के बाद कभी भी इस चैनल पर वीडियो मत देखना यह क्या है इसको अटाने के लिए नहीं नहीं आप कमेंडमेंट कर दिया है अब तो इज्जत का सवाल आप कमेंडमेंट कर दिया है ना मिलाउंगा देखो यार आप को बोलाह頭 की महबूबा दिखांगा तो दिखांगा तो एक रही दाकूओ की महबूबा चंबल इसको भाई चाण से ज्यादा प्यार करते थे मिल्या पर जेश इसको अब लिए और जो बेजो करा है ना वहां जो बीच में तापू सा दिख रहा है ना वह है पूरा एरिया था तो उसी का राज चलता था तो कोटा में पूरा आस पास और मतलब काफी इंट्रेस्टिंग है यहां की और इस ब्लोग में में आपको भारत की एक लोटी नई जो नया निर्मान जो केवल भारत में यहां परी है कोटा में एक लोटा वो दिखाँ गैस हीरन देखो हीरन यह रहे हीरन तो उसे दिखते रहे हैं आसपास भी आ जाते हो हीरन नहीं आरी हीरन नहीं तो पता नहीं क्या है वाई यह कौन सा जान वरे गाइस बताना जून करके दिखा देता हूं एक बार आपको हीरन जैसा ही लग रहा है क्या पता जंगली हीरन हो या कोई दूसरा प्रजाती का हो पानी पीने जा रहे शायद जाओ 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 यार हमको क्या मतलब है जाओ भाई जाओ हम तुम्हें थोड़ी डिस्टप करने आए हम तो खाली ब्लोग बनाने आयते ही आपने हमारा ब्लोग बनवा दिया अब चलते हैं अब बात करते हैं ब्रीज की तो जो मैं आपको दि होगा कि एक ब्रीज ही तो है लेकिन क्या है इसके पीछे की बनने की कहानी है बहुत ही मज़िदार है पता इसका काम कब शुरू हुआ था 2007 में 2007 में इसका काम शुरू हुआ था और 2009 में यहां पर एक एकसिडेंट हुआ था जिसमें 48 लोगों की जाने गई थी कंट्रक्शन कर दोराण जब इसका काम चल रहा था उस टाइम पर क्या हुआ कि इस इससे से यहां से और इस साइड से बनाते वेर ख़े में तो वह बीच में से यहीं से त्रूट गया था भीच में तो वहीं से पुरा नदी में चला गया तो इसमें चला गया था तो उस में उस हादसे में कहीं लोग गायल हुए थे और 48 लोगों की जान गई थी इतने खतरनाग नाहीं कहानी और हम लोग पेले आया करते थे लेकिन जब ये बिरीज बना उसके बाद से इधर कोई निया था तो कि बंद भी रखा जब इतर पहले जब भी नहीं है पहले बहुत मज़े आया करते तह भी आएनों को को सद में एक रहोगा वो मंदिर उसके बाद बनाता जब वो हादसा हुआ था ना उसके बाद मंदिर बनाया मतलब दोनों साइड बनाया उस साइड और इस ब्रिज में नीचे बीच में देखिए आप कोई भी किसी भी तरह का कोई सपोर्ट नहीं है पूरा उपर जो पिल्लर लगे हुए एक तो य प्राइद हो सकता है अपको मेरी आवाज चीक से ना रही हो और विरिज को बनाने में 213 क्रोड रुपे का खर्च आया था और इसकी जो दूरी है ना ये डेड़ किलो मीटर की है मतलब यह जो पूरा पूल है यह डेड़ किलो मीटर की दूरी पर लंबा है मतलब इतना एड पूरा एड़ किलो मीटर लंबा है और जो यह इसकी हैंगिंग वाले हिस्से के बात करें जो मतलब ह्हाँ में ही है वह irm है 350 मीटर जो कि हमारे भारत में पहला विरिज जिसका की कोई हिस्सा 350 मीटर का इतना बड़ा हिस्सा हवा में हो तो यह भारत का पहला विरिज अबसे इस विरिज पे जब ज्यादा वेट हो जाता है ट्राफिक ज्यादा हो जाता है उस दोरान इस पर साइरन बजने लगता है और फटा फट से मतलब लोग सतर्ग हो सकते हैं तो यह चीज भी इसमें खास है और बाकी यह जो पाइप से देख रहे हो आप इन पिलर पे इन पिलर क्या स्पास जो यह पाइप लगे हुए चोटे-चोटे यह पाइप एरोडाइनमिक है मतलब कि कितनी भी तेज हवा है इनका कुछ नी पिगड़ने वाला बहुत ही मजबूत है यह इनको जापान की एक कंपनी ने बना कर दिया है जापान से बन कर गया है अगर बात की तक नहीं जा सकते हैं तो बहुत ही जरना गिरता है यहां से आप कहीं से भी नीचे पानी तक नहीं जा सकते हैं और गाइस अब एक मज़ेदार चीज बताता हूं देखो यह देखो यह हिस्सा है ना बीच में जगे दिकरियो कि आप पूरी स्पेस बना हुआ है यह उदर वाली जो चट्टान है ना यह वाली यह दीरे दीरे उदर वाली यह पानी में जाती जारी है नदी की तरफ मतले और आलाग होती जारी है तीरे दीर उदर की सकती जारी है पानी की तरफ एक दिन है ना जल्दी यह पानी में किर जाए कि जा कर देख लिए ना चंबल में पेड मस्त लाग रहा ना पीछे आप पता है मुझे बिना एडिटिंग के यह एडिटिंग नि किए मैं इसमें कोई और देखो वह बीच में जो सेंटर में टापू सा दिख रहा है ना वहां पर उसके उपर है कोटिया बील का किला गड़ पर उसमें कुछ भी नहीं है झाल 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 झाल